Bollywood में जब तक आप स्ट्रगल कर रहे होते हो तब आपको यहाँ पर बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स के पीछे भागना पड़ता है, लेकिन वहीं जब आप स्टार बन जाते हो तो पूरा किस्सा उल्टा हो जाता है। ये सभी लोग आपके पीछे भागते हैं आपकी डेट्स के लिए और आपके साथ काम करने के लिए। स्टार बनने के बाद स्टार की डिमांड्स को प्रोड्यूसर्स कहीं ना कहीं सर आंखों पर रखते हैं और उसी तरह स्टारडम का स्वाद चखने के बाद काजोल ने अपने प्रोड्यूसर के सामने एक बार एक शर्त रख दी, लेकिन उस प्रोड्यूसर ने काजोल की बात मानने से मना कर दिया। तो आज कब की और कैसे मैं मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कब काजोल ने प्रोड्यूसर के सामने शर्त रखी, क्यों प्रोड्यूसर ने उनकी शर्त मानने से ही मना कर दिया और कैसे प्रोड्यूसर के स्ट्रिक्ट नेचर के कारण काजोल के स्टारडम को घुटने टेकने पड़े। बात है ईयर नाइनटीन नाइंटी नाइन की। काजोल टॉप की एक्ट्रेस बन चुकी थी। उनकी फिल्में बाजीगर, करण अर्जुन, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे एंड then कुछ कुछ होता है, इन सभी फिल्मों ने काजोल को एक टॉप की एक्ट्रेस बना दिया था। हर एक प्रोड्यूसर डायरेक्टर काजोल के साथ काम करना चाहता था। उसी दौरान काजोल को एक फिल्म ऑफर हुई। ये फिल्म एक साउथ की फिल्म का रीमेक थी। नाइनटीन नाइंटी सिक्स में एक तेलुगु फिल्म आई थी जिसका नाम था पवित्र बंधम और इसी फिल्म के हिंदी रीमेक के राइट्स खरीद लिए थे प्रोड्यूसर डी रामा नायडू ने। इस फिल्म को डायरेक्ट करने जा रहे थे सतीश कौशिक, साथ ही फिल्म के लीड एक्टर थे अनिल कपूर और लीड एक्ट्रेस का रोल काजोल को ऑफर हुआ था। काजोल को ये स्टोरी पसंद आई थी और उन्होंने इस फिल्म के लिए हाँ कह दिया था। इसके बाद इस फिल्म का स्केड्यूल रखा गया हैदराबाद में, जहां पर डी रामा नायडू के स्टूडियोज भी है और उन स्टूडियोज के पास ही उन्होंने अपने गेस्ट हाउस बनवा रखे हैं। वहीं पर उनकी टीम रहती है, वहीं पर शूट होता है, ताकि शूटिंग से सेट तक ट्रैवल करने का टाइम वेस्ट नहीं हो और काम तेजी से हो। ये तरीका था काम करने का डी रामा नायडू का। जब काजोल हैदराबाद अपने स्केड्यूल के लिए पहुंची तो काजोल ने एयरपोर्ट पहुंचने के बाद प्रोडक्शन वालों को कॉल किया और पूछा कि बताइए किस होटल में मेरा स्टे है। तब प्रोडक्शन से उन्हें जवाब आता है कि कोई होटल नहीं है, प्रोड्यूसर साहब जो है उनका स्टूडियो है और उसी के पास उनका गेस्ट हाउस है, सबके रहने की व्यवस्था यहीं पर की गई है। काजोल को ये बात बहुत ही अजीब लगी और जहां तक बात है स्टार के स्टेज की तो उन्हें एक लग्जरी स्टे दिया जाता है, वहीं उससे हटकर यहाँ पर उन्हें गेस्ट हाउस में ठहराया जा रहा था। ये बात काजोल को बहुत ही ज़्यादा अजीब लगी और उन्होंने प्रोडक्शन वाले को कह दिया कि मैं ताज जैसी होटल में ही रहूंगी, मैं इस गेस्ट हाउस में नहीं रहूंगी। इसके बाद काजोल ने फ़ोन काट के अनिल कपूर को कॉल किया और बताया कि मैं यहाँ पर नहीं आने वाली हूँ क्योंकि मैं इस तरह से गेस्ट हाउस में नहीं रुकूंगी।
Producer से बात कर लो कि मुझे एक अच्छी होटल में स्टे करवाए। काजोल के कहने पर अनिल कपूर ने डी रामा नायडू को कॉल किया और उन्होंने कहा कि काजोल गेस्ट हाउस में रहने को तैयार नहीं है, उनके लिए होटल में एक रूम बुक करवाया जाए। बात करें अगर डी रामा नायडू की, तो उनका काम करने का तरीका ऐसा है कि वो स्टार्टिंग में जो भी स्टार प्राइस बोलता है वो उस प्राइस में नेगोशिएट ज़रा भी नहीं करते हैं, यानी कि मुंह मांगी रकम देते हैं। और साउथ इंडस्ट्री में ज़्यादातर काम करने का यही पैटर्न है कि स्टार को मुंह मांगी रकम दो, लेकिन उसके बाद उसके कोई भी एक्स्ट्रा टेंट्रम्स नहीं झेलते हैं। वहीं अगर बात करें Bollywood की, यहाँ पर इनिशियली स्टार को एक कम बजट पर लाया जाता है और उसके बाद थ्रू आउट शूटिंग उसके नखरे झेले जाते हैं। यही कारण था कि काजोल को लगा कि Producer को उनकी बात माननी ही पड़ेगी, लेकिन डी रामा नायडू ने क्लियर कर दिया था कि उन्हें कह दो कि रहना तो गेस्ट हाउस में ही पड़ेगा और अगर वो गेस्ट हाउस में नहीं रहना चाहती है तो जो साइनिंग अमाउंट मैंने दिया है वो फिर से लौटा दे। अनिल कपूर जब तक ये बात काजोल तक पहुंचाते तब तक इधर डी रामा नायडू ने साउथ की एक एक्ट्रेस से बात भी कर ली थी काजोल को रिप्लेस करने के लिए और उस एक्ट्रेस ने इस फिल्म के लिए हाँ भी कर दिया था। इधर काजोल कुछ हाँ ना कर पाती उससे पहले अनिल कपूर ने यही बात काजोल तक पहुंचवा दी कि मैं खुद भी गेस्ट हाउस में ही ठहरा हूँ और अगर तुम इस फिल्म में काम नहीं करोगे तो इधर Producer ने नई एक्ट्रेस को ढूंढ लिया है। फिर क्या था, काजोल ने अनिल कपूर की बात को माना, उन्होंने सिचुएशन को समझा और फाइनली Producer के आगे उन्हें झुकना ही पड़ा। वो भी पूरी टीम के साथ उसी तरह उस गेस्ट हाउस में रही। ये फिल्म थी हम आपके दिल में रहते हैं और इसी फिल्म के दौरान ये किस्सा हुआ था। आपको क्या लगता है, काजोल जैसी पॉपुलर एक्ट्रेस का अपने लिए होटल में एक पर्सनल रूम मांगना सही था या फिर डी रामा नायडू का तरीका सही है कि आपकी फीस देने के बाद वो आपका एक भी नखरा नहीं झेलते हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। कब क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.